सोशल मीडिया के जरिए आया है सुजय दास का। इनके पास में power Grid के सौ शेयर हैं और भाव है दो सौ तैंतीस रुपए का। Power Grid हमने ठीक ठाक रफ्तार हमने देखी है और जब से बोनस इशू आया था उसके बाद से शेयर ने रफ्तार बनाई। दो सौ पचहत्तर रुपये पर अब ये ट्रेड कर रहा Power Grid का शेयर। Power Grid सौरभ जी, इनको ठीक ठाक प्रॉफिट हो रहा है, लेकिन क्या निवेशित रहें तो ही ठीक है, क्या और चलेगा शेयर अभी ये?
ये पावर सेक्टर में एक अच्छा रनअप आ रहा है और Power Grid भी उसमें अच्छा पार्टिसिपेशन कर रहा है। ओवरऑल कंपनी के कैपेक्स के प्लान बहुत अच्छे हैं, कुछ एसेट्स इन्होंने हाइव ऑफ भी किए हैं, तो पैसा के लिए भी इनको कोई प्रॉब्लम नहीं आता, कैपेक्स आराम से इनका हो जाता है, शेड्यूल पे रहता है और स्टॉक ने काफी अच्छी तेजी दिखाई है। मैं समझता हूँ यहाँ से 30 से 40% आप प्रॉफिट जरूर बांध सकते हैं और बाकी के लिए आप लंबे समय के लिए इसमें बने रह सकते हैं। मेरी सलाह यहाँ Hold कीजिए।
ठीक है, तो पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग की सलाह यहाँ पर और इस स्टॉक में इस रणनीति के साथ बने रहने की रणनीति आपको सुझाते हुए बढ़ते आगे। अनिल सेन हैं मध्य प्रदेश से हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं। अनिल, गुड मॉर्निंग, पूछिए क्या जानना चाहते हैं आप?
गुड मॉर्निंग सर, मेरे पास Coal India का शेयर है सर, चार सौ पाँच की खरीद है सर। मैंने उसको ट्रेडिंग के लिए लिया था सर, उसको मेरे को क्या करना चाहिए, रखना चाहिए या Sell कर देना चाहिए?
ठीक है, ठीक है, तो Coal India पर आपको राय देते हैं। चार सौ पाँच की खरीद है, हंड्रेड शेयर्स हैं। फिलहाल तो आपके भाव से ऊपर है ये स्टॉक। राहुल जी, Coal India क्या होगी आपकी राय?
मेरे ख्याल से तो Hold करना चाहिए, स्टॉक में मोमेंटम दिख रहा है। 405 के आसपास उनका खरीदा था जितना मैंने सुना, तो 445 पे एक स्टॉप लॉस रखने की सलाह मैं दूंगा। क्यों 445 क्यों करंट मार्केट प्राइस, क्योंकि 485 चल रहा है, तो थोड़ा दर्शक के माइंड में आ सकता है कि इतना 40 पॉइंट दूर स्टॉप लॉस क्यों, क्योंकि 445 से लेके 455 तक एक बाई लेवल है, तो वो बाई लेवल से फिर से मोमेंटम ऊपर की साइड में आ सकता है, इसीलिए 445 पे स्टॉप लॉस रख के hold on the long side.
Hmm okay, Coal India stop loss के साथ बने रहने की सलाह।